नमस्कार और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Competition Community के यूट्यूब चैनल में। आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर स्पेशल एमसीक्यू सीरीज, जिसमें आज हम डिस्कशन करने वाले हैं CGPSC के प्रारंभिक परीक्षा में CSAT के इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है संख्यात्मक अभियोग्यता, जिसे हम मैथ्स के नाम से भी जानते हैं, और यहाँ पर आप भाग एक है ये इसका। देखिए, जहाँ तक मैं बात करूं इस टॉपिक का मैथ्स का, तो आप मेरे साथ जुड़े हुए थे जब CGPSC का क्रैश कोर्स लाइव चल रहा था यूट्यूब में, जिसमें हम आठ अलग-अलग वीडियो से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर कर चुके हैं। यहां पर अब मैं यहां पर mixed bag of questions MCQs के जरिए आपसे डिस्कस करूंगा, क्योंकि आपके एग्जाम में भी लगभग इसी तरीके से सवाल आते हैं, मिक्स्ड बैग क्वेश्चंस रहते हैं हर एक टॉपिक से। ठीक है, तो आपको CSAT में अनिवार्य है कि आप 33 नंबर लाएं किसी भी हालत में, और हमारी भी कोशिश यही है कि आपको ऐसा कंटेंट प्रोवाइड करें, ऐसे क्वेश्चन सॉल्व कराएं जिससे आपका जो है कॉन्फिडेंस बूस्ट हो। तो इस वीडियो में जितने भी प्रश्न मैंने यहाँ लाए, एक बार आप खुद से भी उसको सॉल्व करिए, उसके बाद देखिए कि हमने कैसे सॉल्व किया है। ठीक है, आपका कॉन्सेप्ट जो मैंने बता के रखा हुआ था आपको उन वीडियोस में, उसको यहाँ पर आपको अप्लाई करना है। कुछ और नए सवाल भी देखेंगे जो अलग टॉपिक से, जिसका आने का चांसेस है, क्योंकि पिछले वर्ष में भी उसके सवाल आए थे आपके एग्जाम में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहली बात यहां पर मैं Data Interpertation से स्टार्ट करूंगा। पहला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, तो यहां पर यह है एक बार ग्राफ यानी कि दंड आरेख। अब देखिए यहां पर कभी भी आप इस तरीके का प्रश्न देखते हैं एग्जाम में, तो सबसे पहला काम है कि आप इसका इंस्ट्रक्शंस को रीड कर लें। तो यहां पर आपको एक्स वाई जेड तीन अलग-अलग कंपनियां दी हुई है, ठीक है, और लाख टन में क्वांटिटी दिया हुआ है। ठीक है, ये क्वांटिटी है इसका प्रोडक्शन का, यानी कि इतना ये लोग उत्पादन कर रहे हैं। ठीक, अब आपको क्या निकालना है यहाँ पे, उन्नीस सौ अट्ठानवे, नाइनटीन एटी नाइन में कंपनी जेड के उत्पादन और 96 में कंपनी वाई के उत्पादन के बीच का अंतर आपको निकालना है। तो देखिए, पहले तो आप इस तरीके का ग्राफ जब भी देखते हैं तो उसको रीड कर लीजिए करिए। जैसे कि यहाँ दिया हुआ क्वांटिटी इन लाख टन, मतलब ये लाख टन में क्वांटिटी है, ठीक, लाख टन में ये क्वांटिटी है। अब यहां से सवाल को यदि आप देखेंगे तो यहां पर 1996 की बात करें तो x का जो है 30 दिया हुआ है। ये इस बार ग्राफ का मतलब ऑरेंज कलर का मतलब x है, व्हाइट कलर का मतलब y है, और ये जो येलो कलर है ये आपका z के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है। तो 96 के अगर बार ग्राफ को हम रीड करें तो आप देखेंगे कि ये कहां पे जाके खत्म हुआ, 30 पे, मतलब ये x जो है यहां पर 30 लाख टन है। Y की यदि मैं बात करूं तो यहां पर ये 25 लाख टन है, और अगर Z की बात करूं तो ये 35 लाख टन है, मतलब कि ये 30, 25 और 35 लाख टन इस तरीके से यहां पर ये अरेंज्ड है। ये 96 की बात है। 97 की यदि मैं बात करूं तो 97 में आप इसको रीड करेंगे तो यहां पर x का जो वैल्यू है वो यहां पर जाके खत्म हुआ, जो कि 40 और 50 के बीच में है, तो ये 45 हो जाएगा। Y की यदि मैं बात करूं तो ये व्हाइट वाला जो ग्राफ है ये यहां पर जाके खत्म हुआ 30 और 40 के बीच में, मतलब 35 लाख टन होगा, और ये 40 पे खत्म हो रहा है, मतलब Z का वैल्यू यहां पर 40 लाख टन हो जाएगा। इस तरीके से आपको ग्राफ को रीड करना है। ठीक है, एक बार आपने रीड करना समझ लिया तो केयरफुली पढ़िए इंस्ट्रक्शंस की दिया क्या हुआ है, हमें क्या सॉल्व करना है। आप देखेंगे यहां पर difference between production of company Z in 98, तो Z का आपको चाहिए 98 का डेटा, और y का आपको चाहिए 96 का डेटा। इन दोनों में क्या अंतर है ये हमें निकालने को कहा गया है, तो इन दोनों को केयरफुली रीड करिए कि क्या दिया हुआ है। तो चलिए समझते हैं यहाँ पर Z का 98 में, तो 98 में ये है और Z का मतलब ये वाला डेटा, तो Z जो है यहाँ पर आके खत्म हो रहा है, मतलब कि ये 45 है, 45 लाख टन डिनोट कर रहा है। और 96 में 96 में आपको Y का डेटा चाहिए, तो Y का डेटा आप देखेंगे यहाँ पर केयरफुली, तो यहाँ पर 25 है। और इन दोनों का जो अंतर है, इन दोनों का जो डिफरेंस है वो है 20 लाख टन। कितना? 20 लाख टन, 20 लाख टन है। तो 20 लाख टन कौन सा ऑप्शन आपको बता रहा है? देखिए ये तो 2 लाख है, ये 20 लाख है, तो ये वाला उत्तर जो है यही सही होगा, क्योंकि इसके आगे 20,000 टन है और आगे इससे भी ज्यादा है। तो यहाँ पर आपका जो 20 लाख वाला जो ऑप्शन है वो यही है, क्योंकि ये लाख टन में था, तो आप केयरफुली यहाँ पर मार्क करेंगे, ठीक है। ज्यादा इधर पे तेजी से करेंगे तो जीरो ऊपर नीचे हो सकता है, तो आप एग्जाम में थोड़ा काम रहिए, आराम से आपको यहाँ पर रहना है और एकदम देखकर आपको ये ऑप्शन को मार्क करना है, 20 लाख टन वाला यहाँ पर कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पर कई बार ऐसा हो जाता है कि एग्जाम में जो है टाइम चलता रहता है, तो हम यहाँ पर हड़बड़ी भी करके बैठते हैं और ऑप्शंस को गलत मार्क कर लेते हैं। तो आपको पीसफुली एग्जाम में ये सारी चीजों को सिलेक्ट करना है। आसान सवाल है, ठीक है, तो आसान आसान सवाल को आपको कैसे भी 33 लाना है, ठीक है। तो आसान आसान क्वेश्चंस को टारगेट करिए पहले, क्योंकि 33 आपको लाना है, और उसको भी आप पीसफुली कामली करिए कि आप यहाँ पर हड़बड़ी करके कोई गलत ऑप्शन को चूज ना कर लें, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं यहाँ से। What is the ratio of the average production of the company X in the period 98 to 2000 and the average production of Y in the same period? तो 1998 से लेकर 2000 के दशक, मतलब कि इन वर्षों में, इस अवधि में X का औसत उत्पादन और समान अवधि में Y के औसत उत्पादन का क्या अनुपात है, आपको निकालना है। मतलब अब जो डेटा हमको निकालना है वो 98 से लेकर 2000 तक का चाहिए, और आपको डेटा चाहिए X और Y का, आपको X और Y का डेटा चाहिए और इसका औसत उत्पादन का अनुपात निकालने को कहा गया। अनुपात जो है सबसे आसान सवाल होता है, क्योंकि यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पर इसको जोड़ना है और दोनों तरफ आपको लिख देना है और उसमें जो कॉमन फैक्टर्स है उसको आपको कैंसिल आउट करना है। तो जैसे ही मैं x की बात करूं तो x देखिए यहां पर है, इसका मतलब हो गया 25, ठीक। X जो है यहां पर आके खत्म हो रहा है, मतलब यहां पे 50, और x यहां पे आके खत्म हो रहा है, मतलब ये जो है 40 है। तो यदि इसको जोड़ें 40 और 50 हो जाएगा 90, और 25 को जोड़ोगे तो 115 आएगा। 115 हो गया x का मान, ठीक है। अब अनुपात में आपको निकालना है दूसरा वैल्यू, और क्योंकि यहाँ पे एवरेज की बात हो रही है तो बटे में 3 भी होगा, लेकिन इस 3 को लिखो ना लिखो बात एक ही है। देखिए औसत का मतलब क्या होता है, औसत का मतलब होता है योगफल, मतलब इन तीनों का योगफल बटा 3। तो यहां पर यदि मैं बटा 3 करूं तो अनुपात में तो कट ही जाएगा ना, क्योंकि आपको y को, y का भी अनुपात लेना है, तो आप इस 3 को डिवाइड करो या ना करो बात एक ही है, ठीक है। तो औसत यहां पे हो रहा है तो योगफल बटा जितनी संख्या है वो होती है। अब यहां से मैं बात करूं y की, Y की बात करते हैं तो यहाँ पर जो y है ये इसका वैल्यू कितना कितना है देखिए, ये 30 और पै-, अ, 40 के बीच में तो ये 35 हो जाएगा, यहाँ पर ये y है तो ये हो जाएगा 40, ठीक, और यहाँ पर ये y है तो ये हो जाएगा 50। तो 40 प्लस 50 होता है 90, 90 में 35 को जोड़ेंगे, 90 में 35 को जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, 125 आ जाएगा, ठीक है। और बटा में 3 फिर से आएगा क्योंकि ये आपको औसत निकालना है और औसत का भी अनुपात निकालना है। तो हमने भाई योगफल निकाल लिया, अब इसका औसत निकालने की बारी है, तो ये x अनुपात y का औसत है, x अनुपात का y का औसत है कहां से कहां तक, तो 98 से 2000 तक। अब इसका रेशियो निकालना है, 3 से 3 कट जाएगा, 5 से काटोगे तो बताइए कितना आएगा, यहां पर 5 से काटने पर 23 और आगे आ जाएगा 25, तो 23 रेशियो 25 जो है सवाल का सही उत्तर है, C is the correct answer. यहां तक बातें समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद वाला सवाल देखेंगे। What is the percentage increase in the production of Y from 96 to 99? 96 से 99 तक कंपनी Y के उत्पादन में प्रतिशत वृद्धि कितनी हुई आपको निकालना है। 96 से, अब देखिए बहुत सिंपल सा सवाल है, आपको क्या देखना है Y को, आपको देखना है Y को कि Y 96 में कितना था और आपको देखना है कि Y 99 में कितना था। इस, इन दोनों में कितने प्रतिशत का इंक्रीज हुआ, यानी प्रतिशत वृद्धि आपको निकालनी है। और प्रतिशत वृद्धि निकालने का ट्रिक हम सीख चुके हैं पहले वीडियोस में, यानी percentage इंक्रीज निकालना हम जानते हैं। तो बस आप ये देखिए कि 96 की जब बात हो रही है तो y का हमको निकालना है डेटा, तो ये आपका है 25, ये जो वैल्यू है कितना है इसके बीच में यहाँ पर, तो ये है, हो गया आपका 25। और जब 99 में जाना है तो 99 में फिर से y का डेटा निकालना है जो कि यहाँ तक है, और इसका वैल्यू क्या है 40 है, 40 है, ठीक है। तो आपको बस यहां से यहां तक कितना इंक्रीज हुआ ये निकालना है। और मैंने आपको percentage इंक्रीज सिखाते वक्त ये बात बताई है कि प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य का जब हम अनुपात लेते हैं, रेशियो लेते हैं, तो percentage इंक्रीज में कोई चेंज नहीं होता। तो यहां पर डायरेक्टली आप क्या लिख सकते हैं कि पहले 25 लाख टन का उत्पादन हो रहा था, अब 40 लाख टन का उत्पादन हो रहा है, ठीक। या तो आप इसको 100 भी बना सकते हैं, 100 बनाने के लिए आप 4 गुना करिए इसको दोनों को, तो 4 गुना करने पर ये वाला वैल्यू बन जाएगा 100 और ये वाला वैल्यू बन जाएगा 160। क्यों मैंने इसको 100 बनाया, क्योंकि ये प्रारंभिक मूल्य है और प्रारंभिक मूल्य को 100 बनाने से आप देख पा रहे हैं कि यहां पर 60 की वृद्धि हो रही है और 100 में जितने की वृद्धि होती है उसी को प्रतिशत कहते हैं, ठीक। तो 60% परसेंटेज इज द इंक्रीज. अब percentage वृद्धि का फॉर्मूला क्या होता था, तो एक्चुअली जितना इंक्रीज हो रहा है बटा प्रारंभिक मूल्य गुणे 100। अब यदि आप इसको 100 नहीं बना पाते हैं, किसी ऐसे भी वैल्यूज आ सकते हैं जिसमें आप इसको 100 नहीं बना पा रहे हैं, उसमें percentage इंक्रीज कैसे निकालना है वो भी मैं आपको बता देता हूं, ठीक। आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए। जितना छोटा आप इसको सिंप्लीफाई कर देंगे उतना तेजी से आपका कैलकुलेशन और आसान हो जाएगा। 5 से काटने पर ये वैल्यू 5 बन रहा है और ये वैल्यू 8 बन रहा है, मतलब पहले जो वैल्यू था y का 96 में, उन्नीस सौ छियानवे में वो था पांच के बराबर और उन्नीस सौ निन्यानवे में जो हो गया वो हो गया आठ के बराबर। तो जब percentage वृद्धि की बारी हो रही है तो आपको क्या देखना है कि ये कितना बढ़ा, ये तीन यूनिट बढ़ा और तीन यूनिट का प्रतिशत निकालोगे तो पांच में निकालोगे और गुणे में यहां पर सौ कर दोगे। अगेन अगर आप इसको सॉल्व करें तो वैल्यू जो है वो साठ प्रतिशत ही आ रहा है। तो इस चीज का आपको नोट बना के रखना है, जो कि मैंने आपको प्रतिशत वाले वीडियो में बताया भी था कि अगर हम प्रारंभिक मूल्य अंतिम मूल्य के अनुपात को हम संभाल के रखें, यानी कि अनुपात को हम चेंज ना करें तो प्रतिशत में कोई बदलाव नहीं होता। तो सौ से एक सौ साठ हो रहा है तभी भी साठ प्रतिशत की वृद्धि, पच्चीस और चालीस में देखोगे तो भी आपकी साठ प्रतिशत की वृद्धि हो रही है। इसको और सिंप्लीफाई करके हमने छोटे से छोटे वैल्यू में लिया है, पांच से आठ हो रहा है, यहां पर भी साठ प्रतिशत की ही वृद्धि हो रही है। ठीक है, चलिए यहां से इस अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चौथा सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, ठीक, अगेन दंड आरेख के ऊपर है। तो कभी भी जो प्रश्न आते हैं आपके Data Interpertation के ऊपर वो तीन से चार या पांच सवाल डायरेक्टली आते हैं। इंपॉर्टेंट है, आपको ये सीखना पड़ेगा कि इसका डेटा आपको रीड कैसे करना है और आपको पता होना चाहिए कॉन्सेप्ट किसका किसका, percentage का, एवरेज का और रेशियो का। तो अभी अगर आप देखेंगे पिछले के तीन जो मैंने क्वेश्चंस लिए वो क्वेश्चंस कहां से आए थे, प्रतिशत से थे, औसत से थे और साथ में आपके अनुपात से थे। तो आपको तो डेटा बस रीड करना आना चाहिए और आपको ये तीन टॉपिक के ऊपर पकड़ होना चाहिए, तो आप डी आई के सवाल को आसानी से लगा सकते हैं। देखने में लगता है कि डिफिकल्ट, देखने में लगता है डिफिकल्ट, बट एक्चुअली बहुत आसान है। अगर आपको ये तीन टॉपिक अच्छे से आता है तो आप इसके प्रश्नों को अच्छे से कैलकुलेट कर सकते हैं, क्योंकि आपको बस यहां से डेटा निकालना आना चाहिए और आपको ये कैसे सॉल्व होता है, percentage, एवरेज, रेशियो, ये सारी चीजें पता होनी चाहिए। ठीक है, चलिए अब मैं यहां से आगे बढ़ता हूं, अगला सवाल देखता हूं। Average production for the five was maximum for which company. पांचों वर्ष के औसत उत्पादन में किस कंपनी के लिए अधिकतम था आपको बताना है। तो देखिए एक्स का औसत निकालना होगा, वाई का निकालना होगा, जेड का निकालना होगा। तो औसत का मतलब होता है कि योगफल आप निकालिए सबका और बटे में जितनी संख्या है वो। जब यहां पर बोल दिया गया कि पांचों वर्षों के लिए निकालना है, पांचों वर्षों के लिए, तो बटा में तो पांच सभी में रहेगा क्योंकि पांच पांच वर्ष में औसत सबका ही निकालना है। तो आप इस पांच से डिवाइड करें या ना करें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। डायरेक्टली आप योगफल देखिए, जिसका योगफल ज्यादा होगा उसका औसत ज्यादा होगा, जिसका योगफल कम होगा उसका औसत भी कम हो जाएगा। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। अब देखिए कितने तेजी से आप इसको जोड़ सकते हैं, इसके ऊपर जो है आपका समय निर्भर करेगा। आपको क्या करना है, एक्स के सारे वैल्यूज जोड़ने हैं। तो देखिए एक्स का वैल्यूज कितना है, ये तीस है, ये थर्टी प्लस ये कितना है तो फोर्टी फाइव है। थर्टी और फोर्टी फाइव जोड़ोगे सत्तर, सेवेंटी फाइव आ जाएगा। ठीक, सेवेंटी फाइव में ये वाला वैल्यू जो पच्चीस है इसको जोड़ देते हैं तो ये बन जाएगा हंड्रेड, यहां तक सौ हो गया। इस सौ में इस पचास को जोड़ोगे तो यहां तक जो वैल्यू है डेढ़ सौ हो गया, और इस डेढ़ सौ में ये वाले वैल्यू को जोड़ेंगे तो ये चालीस है फिर से, मतलब एक सौ नब्बे हो जाएगा। क्लियर, मतलब इसका जो योगफल है वो एक सौ नब्बे है।
केवल मैं योगफल देखूंगा क्योंकि बट्टा में पांच करने पर औसत निकलता है और बट्टा में पांच सभी में होगा, तो योगफल में जो सबसे ज्यादा है वही वैल्यू औसत में भी ज्यादा होगा, तो यहाँ पर औसत निकालने की कोई आवश्यकता नहीं है जब तक कि आपको औसत फाइंड नहीं करना हो। तो मैंने बस इसको जोड़ा सा, सारे वैल्यूज को जो यहाँ पर ऑरेंज वाले हैं इन सभी को मैंने जोड़ा एक साथ करके, तो यहां से वैल्यू निकल के आ गया कि एक्स का योगफल क्या है। अब हम देखते हैं भाई यहां से ऑप्शंस क्या क्या थे, या तो एक्स या तो वाई या एक्स और जेड दोनों। तो चलिए एक बार हम y की बात कर लेते हैं। Y की बात यदि हम देखें तो यहां पर 25 है, कितना है ये 25 है, 25, ठीक। तो 25 है, इसको यदि मैं जोड़ूं, ठीक है, इस 25 को जोड़ते हैं अगले वाले वैल्यू से जो कि कितना है, तो ये 35 है। 25 और 35 जोड़ोगे तो यहां तक 60 हो जाएगा। इस 60 को इस वाले 35 से फिर से जोड़ोगे तो यहां से 95 हो जाएगा। इस 95 पे ये वाले वैल्यू को जोड़ोगे तो कितना है, 40 है। इसको जोड़ोगे तो 135 यहां तक हो गया, और इसमें लास्ट वाले वैल्यू को जोड़ोगे तो लास्ट वाला वैल्यू फिर से यहां पर 50 आ रहा है, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 185, ठीक है, 185 इसका वैल्यू हो जाएगा, मतलब y का वैल्यू 185। मतलब क्लियरली आपको समझ में आ रहा है y तो आंसर नहीं हो सकता क्योंकि आपको अधिकतम वाला मैक्सिमम वाला निकालना था। तो अब आप फंस जाएंगे, या तो x हो सकता है या x और z दोनों हो सकता है, क्योंकि यहां पर x और z भी एक ऑप्शन है और एक x वाला ऑप्शन भी है, ठीक। तो चलिए z की बात कर लेते हैं कि z का टोटल कितना आ रहा है। यहाँ पर ये 35 दिया हुआ है, 35, ये 35 हो गया। 35 में अगले वाले को जोड़ोगे जो कि ये वाला है z का वैल्यू, तो 40 है, 40 जुड़ने पर जो वैल्यू आएगा यहाँ 75 बनेगा। 75 में नेक्स्ट वाला वैल्यू जो है ये यहां से आ रहा है जो कि 45, इस 45 को जोड़ने पर 120 बनेगा। अब इस 120 में इस अगले वाले वैल्यू को जोड़ना होगा जो कि यहाँ पर 35 का है, 35 जोड़ने पर ये वैल्यू बन जाएगा 155 का। और लास्ट में यहाँ पर जो वैल्यू है अगेन आप देख रहे हैं कि ये भी फिर से 35 है, तो 35 फिर से जोड़ोगे इसमें तो वैल्यू यहाँ पे 190 आएगा। मतलब एक बार फिर से z का जो टोटल वैल्यू आ रहा है 190 आ रहा है। अब देखिए औसत निकालने का मतलब होता है बटा में पांच करना, बटा में पांच करना, बटा में पांच करना, लेकिन उसकी आवश्यकता नहीं है क्योंकि उसके बाद भी सेम वैल्यू आएगा। आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि सबसे ज्यादा मैक्सिमम x और z दोनों के दोनों बराबर है, x और z दोनों के दोनों बराबर है, मतलब आप इसमें डी ऑप्शन को मार्क कर देंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा कैलकुलेटिव सवाल है क्योंकि यहां पर आपको एवरेज सभी का निकालना है। तो देखिए अगर आपकी कैलकुलेशन स्पीड तेज है तो आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में, लेकिन अगर आप थोड़ा सा स्लो कैलकुलेशन में है तो आप इसको लास्ट यानी कि सेकंड अटेम्प्ट में आप इसको रख सकते हैं। हालांकि सवाल बहुत आसान है, एवरेज का डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए। एवरेज का डेफिनेशन क्या होता है कि सबको जोड़ के बटे में जितनी संख्या उतनी संख्या। तो यहां से बस एवरेज निकालना है और चेक कर लेना है कि कौन सा मैक्सिमम था, तो z और x जो है दोनों के दोनों मैक्सिमम है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ दिया हुआ है for which of the following years percentage rise और fall of production for the previous year was maximum for Y। निम्नलिखित में से किस वर्ष में पिछले वर्ष के उत्पादन से प्रतिशत वृद्धि या गिरावट जो है y के लिए अधिकतम थी। तो यहां पर चार वर्ष दिए हुए हैं, 97, 98, 99 और 2000। मतलब देखिए आपको बस ये देखना है कि यहाँ पर जो वैल्यू है वो कितना है, तो ये 25 का वैल्यू है, ठीक। अगले वाले में देखोगे तो यहाँ पर जो है 35 का वैल्यू है। नेक्स्ट वैल्यू में देखोगे तो फिर से 35 का वैल्यू, इसके बाद वाले में जो वैल्यू है वो यहाँ पर आके रुक रहा है, मतलब ये 40 का वैल्यू, और लास्ट वाले में देखोगे तो ये वैल्यू जो है 50 का है। आपसे पूछ रहा है कि percentage इंक्रीज मैक्सिमम कहाँ पे, तो देखिए मैक्सिमम percentage इंक्रीज यही होना चाहिए 97 में, क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पर जो बढ़ा, बढ़ रही है वैल्यू वो 10 से बढ़ रही है। और जब percentage की हम बात करते हैं तो percentage होता है 10 डिवाइडेड बाय प्रीवियस ईयर के कंपैरिजन में आपको निकालना है, तो 25 मल्टीप्लाइड बाय 100। 100। Percentage इंक्रीज कैसे निकालते हैं याद है सभी को? हम यहाँ पर डिस्कशन कर रहे हैं percentage इंक्रीज, तो नेट इंक्रीज हुआ 10 का, बटे में किस पर निकालना है तो 25 में निकालना है, तो ये वैल्यू कितना आएगा 40 percentage आ जाएगा ये, ठीक है। अगर इसको काटे यहाँ से तो ये 4 बार कटेगा, तो 40 प्रतिशत का जो इंक्रीमेंट है ये आपके 97 में अकेले हो रहा है। यहाँ 97 से 98 जाओगे तो कोई इंक्रीमेंट नहीं हो रहा, मतलब यहाँ 0 percentage चेंज है 98 में। 99 की बात करें तो 99 में यहाँ पर 5 का इंक्रीमेंट हो रहा है, और 5 का इंक्रीमेंट कितने हो रहा है तो 35 में हो रहा है, मतलब यहाँ से अगर आप इसको सॉल्व करें तो 1/7 होता है। 1/7 का percentage वैल्यू आप लोग जानते हैं चौदह दो बटे सात प्रतिशत, ठीक। लास्ट वाले की बात करें तो 10 का इंक्रीमेंट हो रहा है, और 10 का इंक्रीमेंट कितने में हो रहा है तो 40 में, क्योंकि यहाँ इनिशियल वैल्यू 40 है, मल्टीप्लाइड बाय 100, मतलब इसमें आपका अब 25% का इंक्रीमेंट हो रहा है, 25% का। तो आप खुद ही बताइए कि सबसे ज्यादा इंक्रीमेंट कहां हो रहा है। तो देखिए यहां से आप देख सकते हैं कि सबसे ज्यादा इंक्रीमेंट जो है 97 में हो रहा है, ठीक। तो आपको बस ये देखना है कि प्रतिशत इंक्रीज का फॉर्मूला क्या होता है। प्रतिशत इंक्रीज का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं कि जितना इंक्रीज हुआ बटे जिससे इंक्रीज हो रहा है उससे पूछ रहा था, प्रीवियस ईयर के रेफरेंस से पूछ रहा था, तो यहां पर इंक्रीमेंट 10 का हुआ बटे में 25 करोगे मल्टीप्लाइड बाय 100 करोगे, इस तरीके से, ठीक। चलिए आगे देखते हैं। एक रेगुलर हेक्सागन का एरिया जो है वो 54 रूट थ्री स्क्वायर सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो आपको बताना है कि उसकी लेंथ क्या होगी साइड की। तो देखिए यहां पर समभुज कोणीय षटभुज दिया हुआ है जिसकी भुजा की लंबाई क्या है, अगर क्षेत्रफल जो है वो आपको दिया 54 रूट थ्री वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। तो देखिए एक हेक्सागन मतलब रेगुलर हेक्सागन का मतलब क्या होता है, देखिए जिसी भी, जिस भी फिगर के सामने रेगुलर लग जाता है वो एक ऐसा फिगर होता है जिसके सारे भुजाएं और सारे कोण इक्वल होते हैं, ठीक है। समभुज कोणीय मतलब कि इसका भुजाएं भी बराबर है और इसके कोण भी बराबर है। जैसे ही आप इस, अ, षटकोण को देखेंगे तो एक्चुअली ये जो षटकोण है ये यहाँ पर एक्चुअली तीन छह इक्विलेटरल ट्रायंगल से बनता है। जब यहाँ पर हम इस तरीके का षटकोण बना देते हैं तो छह इक्विलेटरल ट्रायंगल से बनता है। इसके क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होगा, एरिया का फॉर्मूला हो जाता है अगर ये यहाँ पर छह छोटे छोटे इक्विलेटरल ट्रायंगल बने, मतलब कि समबाहु त्रिभुज छह छोटे छोटे त्रिभुज बन गए, एक त्रिभुज का जो फॉर्मूला होता है, मतलब सपोज करिए कि ये साइड ए है तो ये भी ए है, ये भी ए है, ये भी ए है, और क्योंकि ये सारे इक्विलेटरल ट्रायंगल से बनते हैं, यहाँ पर जब रेगुलर हेक्सागन की बात हो रही है तो ये भी ए होगा, ये भी ए होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी ए होगा, ये भी होगा। जब हम एक त्रिभुज की बात करें, समकोण त्रिभुज की, तो उसका एरिया होता है भाई root three by four into A square. इसको आप नोट कर लीजिए कि इक्विलेटरल ट्रायंगल जो होता है इसका एरिया होता है root three by four into A square. लेकिन यहां पर हम यहां पर छह छह इक्विलेटरल ट्रायंगल बना दिए, छह छह इक्विलेटरल ट्रायंगल बनने की वजह से इसका एरिया सिक्स टाइम्स हो जाएगा। क्लियर है कैसे इसको याद रख सकते हैं? एक समबाहु त्रिभुज यानी कि समबाहु त्रिभुज का मतलब इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया जो होता है वो root three by four A square होता है। और क्योंकि यहां पर हम समभुज कोणीय षटभुज की बात कर रहे हैं यानी कि हम रेगुलर हेक्सागन की बात करें तो ये रेगुलर हेक्सागन में छह छोटे छोटे इक्विलेटरल ट्रायंगल छुपे होते हैं, एक दो तीन चार पांच छह, और इन छह का एरिया क्या हो जाएगा, सिक्स मल्टीप्लाइड बाय एक इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया। और इसका वैल्यू आपको दिया हुआ है कि ये है फिफ्टी फोर रूट थ्री। क्या आप यहां से ए का वैल्यू निकाल सकते हैं, इसके भुजा का वैल्यू निकाल सकते हैं? आपका जवाब होगा बिल्कुल, रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा, छह से काटोगे तो ये नौ बार होता है, मतलब ए स्क्वायर जो है इसका वैल्यू छत्तीस आ रहा है। अगर मैं दोनों तरफ स्क्वायर रूट ले लूं तो यहाँ ए का मान जो है वो हो जाएगा छह सेंटीमीटर, मतलब इसका जो भुजा है वो छह सेंटीमीटर का है, ठीक। तो mensuration के ऊपर फॉर्मूलाज जो होते हैं उसके ऊपर डायरेक्ट सवाल आते हैं। कुछ फॉर्मूलाज मैंने आपको लिखवाए थे, ये एक नया फॉर्मूला आपको यहाँ पर मिल गया होगा जो कि ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाकी सारे फॉर्मूलेज जो है वो मैंने आपको वहां पे जो हमने क्लासेस डिस्कस किया था वहां पे मैंने आपको बताया था। अगला सवाल देखिए, वॉल्यूम ऑफ अ क्यूब जो है ये आपका 512 क्यूबिक सेंटीमीटर है, what is the total surface area. तो देखिए एक क्यूब यानी कि घन का आयतन जो है आपको दिया हुआ है इतना घन सेंटीमीटर, 512 घन सेंटीमीटर। कुल सतह का क्षेत्रफल बताइए, पाई का वैल्यू है बाईस बटा सात, हालांकि पाई का यहां पर कोई उपयोग नहीं है। घन यानी कि क्यूब का मतलब होता है कुछ इस प्रकार यह दिखता है जिसके लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई सब बराबर होती है। ये लंबाई, ये चौड़ाई और इसकी ऊंचाई सब बराबर होती है। इसके आयतन की बात करें यानी वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम का फॉर्मूला ए क्यूब होता है और इसका वैल्यू दिया हुआ है 512। 512 क्या है तो 8 का घन है। मतलब आप ये, ये तो समझ ही चुके होंगे कि ये जो ए है इसका मान 8 सेंटीमीटर होगा। सवाल में पूछ रहा था कि इसका टोटल सरफेस एरिया क्या है। अब देखिए टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला याद करिए क्या होता है। मैंने आपको इसके टोटल सरफेस एरिया को याद करने के दो दो तरीके बताए थे। सबसे पहले तो मैंने बोला था कि क्यूबॉइड में length equal to breadth equal to height करके आप निकाल सकते हो, या आप इस तरीके से देख सकते हैं कि पेरीमीटर, इसका जो पेरीमीटर है मल्टीप्लाइड बाय हाइट कर लो तो यहां से इसका चारों कर्व सरफेस एरिया आ जाएगा और टॉप फेस बॉटम फेस को जोड़ने पर टोटल सरफेस एरिया आएगा। या ऐसे भी देख सकते हैं कि भाई इसका जो सारे साइड्स है, सारे, सारे जो फेसेस है वो एक स्क्वायर है, ये भी एक स्क्वायर है। इस तरीके से right side, left side, back side में एक स्क्वायर रहेगा, टॉप में एक स्क्वायर आएगा, बॉटम में एक स्क्वायर, मतलब कि छह स्क्वायर है तो इसका टोटल सरफेस एरिया का फॉर्मूला होता है सिक्स ए स्क्वायर, मतलब छह मल्टीप्लाइड बाय ए का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर, ठीक है। इससे आपका वैल्यू आ जाएगा सिक्सटी फोर का छह गुना करना, ठीक है। तो बताइए भाई थ्री तीन सौ साठ प्लस चौबीस करोगे थ्री एटी फोर जो है इसका सेंटीमीटर स्क्वायर इतना टोटल सरफेस एरिया हो जाएगा, ठीक।
क्लियर है टोटल सरफेस एरिया कैसे निकालना है। आगे बढ़ते हैं हम, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अगला सवाल दिया हुआ है, a milkman makes a profit of twenty percentage. ये सवाल नंबर आठ होगा ना, सवाल नंबर आठ है, यहाँ पे थोड़ा टाइपिंग एरर होगा, ये आठ नंबर का सवाल, ठीक दिया हुआ है, a milkman makes twenty percent profit by selling milk which is mixed with water at nine rupees per litre. If the cost price of one litre of pure milk is ten rupees, then what is the ratio of milk and water in the said mixture. तो देखिए एक दूध वाला क्या करता है, दूध और पानी के मिश्रण को नौ रुपए प्रति लीटर के हिसाब से बेचकर उसमें यहां पर दस बीस प्रतिशत का लाभ कमाता है। यदि बोला गया है कि शुद्ध दूध जो है वो कितने का है, तो दस रुपए का है। तो बताना है आपको कि दूध व पानी का अनुपात किस हिसाब से मिला है, मतलब कि, अ, किस अनुपात में हम दूध और पानी को मिला रहे हैं। मान लेते हैं कि हमने यहाँ पर दूध जो लिया यानी मिल्क जो लिया वो एम लिया और वाटर जो लिया वो वाटर डब्ल्यू लिया, ठीक। मतलब देखिए आप जब खरीदारी करने जाओगे तो कॉस्ट प्राइस लगेगा एम पर, ठीक है। कॉस्ट प्राइस किस पर लगेगा, यानी कि आप जो खरीद रहे हैं क्रय मूल्य लगेगा वो एम पर लगेगा, लेकिन जब आप बेचने जाओगे सेलिंग प्राइस जो लगेगा वो किस पर लगेगा, तो एम प्लस डब्ल्यू पर लगेगा, क्योंकि आप यहां पर जब बेच रहे हो तो मिलावटी सामान बेच रहे हो, लेकिन जब खरीदने जाते हो तो आप यहां पर दूध खरीद रहे हो। दूध को खरीदने का दाम है दस रुपया पर लीटर और इसके मिश्रण को बेचने का जो दाम है, इसको मैं हटा लेता हूं यहां से, इसको जो बेचने का दाम है वो है नौ रुपया पर लीटर। और आपको बताया गया है कि आपको जो लाभ हो रहा है यहां से यहां तक जाने में जो लाभ हो रहा है वो बीस percentage का लाभ हो रहा है। अब इस बीस percentage के लाभ को रिप्रेजेंट करने के तरीके अनेक हैं, जिसमें से एक तरीका मैंने आपको बता के रखा है कि बीस percentage का फ्रैक्शन वैल्यू जो होता है वो एक बटा पांच होता है, और यदि ये एक बटा पांच हुआ तो प्रारंभिक मूल्य जो है यानी कॉस्ट प्राइस यदि पांच है तो अनुपात में जो सेलिंग प्राइस हो जाएगा वो एक ज्यादा होगा, क्योंकि लाभ एक का हो रहा है और एक का लाभ मतलब ये छह होगा, ठीक। आप यहाँ सौ, एक सौ बीस लिख सकते हैं, उससे भी सही उत्तर आएगा, क्योंकि बीस परसेंट बढ़ाने का मतलब सौ का खरीदा तो छह, एक सौ बीस पर बेचा, ठीक। मतलब अब यदि ये, ए, बीस परसेंट का प्रॉफिट दे रहा है तो जो अनुपात यहां है वो अनुपात यहां पर भी, मतलब ये दोनों कहीं ना कहीं इक्वल है, ये दोनों जो है इक्वल है। अगर ये दोनों इक्वल है, यहां से आप वैल्यू निकाल सकते हैं कि एम और डब्ल्यू का रेशियो क्या होगा, ठीक है। चलिए अब मैं इसको दोनों को इक्वल कर देता हूं। जैसे इक्वल करेंगे तो वैल्यू बताइए क्या आएगा। इसको सॉल्व करते हैं, पांच से दो बार कटेगा, तीन से काटने पर यहां पर दो आ रहा है, यहां पर तीन आ रहा है, ये दो यहां पर आ जाएगा तो फोर एम आएगा, फोर एम बराबर हो जाएगा three M plus three W, correct. M को दूसरे तरफ ले जाते हैं तो three M, four M minus three M होगा तो एम आ जाएगा M equal to three W. मतलब अनुपात क्या हुआ भाई, यानी कि यहां पर जो रेशियो आ रहा है वो क्या है, एम बटा तीन, एम बटा तीन बराबर डब्ल्यू बटा एक, मतलब कि जो वो दूध है और वाटर है उसमें जो अनुपात बन रहा है वो तीन अनुपात एक का बन रहा है, यानी ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई। हमने क्या किया, हमने देखा कि मिल्क खरीदा जाता है लेकिन मिश्रण में मिल्क प्लस वाटर बेचा जा रहा है। खरीदने का दाम दस रुपया लीटर है तो यहाँ पर टोटल कॉस्ट प्राइस दस एम होगा, बेचने का दाम नौ रुपया है तो यहाँ पर total selling price M plus W गुने नौ होगा। और क्योंकि जब आप यहाँ पर बीस प्रतिशत का लाभ कमा रहे हैं तो अगर ये सौ है एक सौ बीस होना चाहिए, क्योंकि 20% बढ़ा रहे हो, या 100 120 को ऐसा भी लिखा जा सकता है पांच अनुपात छह, और क्योंकि ये दोनों कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस है तो इसका अनुपात पांच अनुपात छह के बराबर होना चाहिए। और जैसे ही हमने इस अनुपात में इसको इक्वेट किया तो यहाँ से मिल्क और वाटर का रेशियो थ्री टू वन आ रहा है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। Difference between the selling price and cost price of an article is 210. If the profit percentage is 25 percentage, what is the selling price of the article? किसी वस्तु के क्रय मूल्य तथा विक्रय मूल्य में अंतर जो है 210 का है। यदि प्रतिशत लाभ जो है वो 25% का है तो वस्तु के विक्रय मूल्य क्या है? अब देखिए इस सवाल को बहुत ही आसान से आप सॉल्व कर सकते हैं। 25% का जो फ्रैक्शनल वैल्यू होता है, 25% का फ्रैक्शनल वैल्यू एक बटा चार होता है। परसेंट का मतलब 100 बटा में आता है, मतलब 25 बटा सौ मतलब एक बटा चार होगा। तो यहां से क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का जो अनुपात हो जाएगा, क्रय मूल्य 4 का है तो आपने एक कमाया और एक कमाओगे तो सेलिंग प्राइस जो है वो 5 अनुपात हो जाएगा। मतलब कि आपका जो लाभ हो रहा है, आपका जो लाभ हो रहा है वो कितने का लाभ हुआ, यहां से एक से वैल्यू बढ़ रहा है, मतलब एक यूनिट का आपका लाभ हो रहा है। और सवाल में दिया हुआ है कि इन दोनों का जो अंतर है, यानी कि क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का जो अंतर है वो आपके किसके बराबर है, तो 210 के बराबर है। मतलब अगर एक यूनिट 210 के बराबर है, आपसे सवाल में क्या पूछ रहा है, आपसे सवाल में पूछ रहा है सेलिंग प्राइस बताइए आर्टिकल का, यानी विक्रय मूल्य बताइए, तो विक्रय मूल्य 5 यूनिट है। अगर एक बराबर इतना है तो 5 बराबर इसमें 5 गुना करना पड़ेगा और 5 गुना करोगे तो 50 और यहाँ 10, मतलब कि 1050 रुपया का इसका विक्रय मूल्य आ जाएगा। बी जो है सवाल का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक समझ में आ गई बातें, क्लियर है? चलिए अब मैं यहां से आगे बढ़ता हूं, इसके बाद वाला सवाल देखेंगे। तो हमने दो सवाल देख लिए यहां पर प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड। अगला सवाल दिया हुआ है, how many years 150 rupees will produce the same interest at 8% as 800 will produce in 3 years at 4.5%। कितने वर्षों में 150 रुपए के 8% के दर से उतने ही ब्याज मिलेंगे जो 3 वर्षों में 800 के उत्पादन से 4.5% की दर से मिलेंगे। तो देखिए सिंपल सी बात आप समझिए, ये सवाल जो है आपके साधारण ब्याज पर आधारित है। और साधारण ब्याज का मतलब क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट का मतलब होता है प्रिंसिपल गुने रेट गुने टाइम बटा 100। तो सवाल ये कह रहा है कि कितने वर्षों में 150 रुपए पर, ठीक है, उतना ही ब्याज मिलेगा 8% की दर से जितना 800 रुपए में 3 वर्षों में साढ़े पांच, साढ़े चार प्रतिशत के हिसाब से मिलता है। मतलब पहले आप 150 रुपया लगा रहे हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका है 8% और आपसे पूछ रहा है कितना टाइम लगेगा कि उतना ही ब्याज मिले। तो अभी आपको ब्याज इतना मिल रहा है और उतना ही ब्याज मिलना चाहिए किसमें, जब आप 800 रुपए लगा रहे हैं, 800 रुपए का आप यहां पर लोन ले रहे हैं या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं और आपके ब्याज की दर जो है वो साढ़े चार प्रतिशत की है बटा सौ और टाइम जो आपको लग रहा है वो 3 वर्ष लग रहा है, ठीक। तो यहां से जो ब्याज मिला वो प्रिंसिपल रेट इंटू टाइम है, यानी मूलधन गुणे ब्याज की दर गुणे समय बटा सौ। यहां पर भी मूलधन गुणे ब्याज की दर गुणे, अ, समय बटा सौ से जो है दोनों के दोनों ब्याज जो है साधारण ब्याज बराबर आनी चाहिए। इन दोनों को यदि मैं इक्वेट कर लूं तो बताइए भाई वैल्यू कितना आ जाएगा, ठीक।
तो अगर इस जीरो को इस जीरो से काट दें, पंद्रह जो है इसको तीन बार काटेगा, अगर इस शून्य को वहां पे मल्टीप्लाई कर दे तो पैंतालीस हो जाता है, मतलब ये इसको तीन बार काटेगा, ठीक। ये जो आठ है इस आठ से कट जाएगा, एक जीरो यहां बच गया तो ये जीरो जो है इस जीरो से कट जाएगा, ये जीरो इससे कट जाएगा, मतलब टाइम जो ओवर निकल के आ रहा है तीन गुने तीन, मतलब कि नौ वर्षों में, नौ वर्षों में ऐसा हो जाएगा। तो सी जो है सवाल का सही उत्तर है, ठीक है। तो साधारण ब्याज के ऊपर सिंपल सा सवाल है, सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला आप लोग जानते हैं पी आर टी बटा सौ, इसके ऊपर आधारित ये प्रश्न है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहां से मैंने एक दो सवाल लिए हुए अलजेब्रा के, तो अलजेब्रिक आइडेंटिटीज जो है इंपॉर्टेंट है, अलजेब्रा के जो आइडेंटिटीज है ये इंपॉर्टेंट है। तो अलजेब्रा के आइडेंटिटीज से डायरेक्ट आपके प्रश्न एग्जाम में बनते हैं। पिछले वर्ष का जो आपका CSAT एग्जाम हुआ था उसमें अलजेब्रा से सवाल बने थे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो मैंने एक दो सवाल यहां पर अलजेब्रा के रखे हैं। यहां पे आपको बोला गया इसका रेसिप्रोकल निकालने का, यानी कि आपको इसका व्युत्क्रम निकालना है। तो व्युत्क्रम का मतलब क्या होता है, पहले तो देखिए यहां पर एलसीएम अगर आप लोगे तो x आ जाएगा और यहां पर ये एक्स स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा। इसका व्युत्क्रम निकालने का मतलब इसके घात में माइनस वन करना, मतलब जस्ट इसका ऑपोजिट कर देना। ऑपोजिट कर दोगे यानी कि रिवर्स कर दोगे, व्युत्क्रम ले लोगे तो रेसिप्रोकल में डिनोमिनेटर ऊपर चला जाता है और न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर बन जाता है। तो नीचे आ जाएगा आपका एक्स स्क्वायर प्लस एक, ये इसका व्युत्क्रम हो जाएगा। आसान सा सवाल है, एक्स प्लस एक्स बटा एक्स स्क्वायर प्लस एक जो है इसका व्युत्क्रम हो जाएगा। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद दिया हुआ है एक्स प्लस वन बटा एक्स जो है माइनस टू है, तो इसका मान आपको निकालना है एक plus x cube plus x की घात छह। तो x plus one by x जो है जब भी माइनस टू होता है तो one plus x cube plus x के घात छह का मान क्या है आपको बताना है। बहुत सिंपल सा सवाल है और बहुत आसानी से इसको समझिए आप। x plus one by x का मान जब माइनस टू होता है तो x का मान क्या हो जाता है, तो x का मान माइनस वन होता है। अब देखिए यहां माइनस वन डालोगे, माइनस वन डालोगे तो minus one plus minus one हो जाएगा माइनस टू, सिंपल सा है। तो डायरेक्टली आपको क्या डालना है, यहां पर x बराबर माइनस वन डाल देना है इसमें, और x बराबर माइनस वन मतलब वन, यहाँ पे x cube है तो इसके जगह माइनस वन आ जाएगा, और छह है घात में तो यहाँ पर माइनस वन के घात छह है। जब भी ऋणात्मक संख्या के घात एक सम संख्या होती है तो यहाँ धनात्मक संख्या निकल के आती है, तो वन माइनस वन तो जीरो हो गया, प्लस का वन होगा, मतलब एक इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। ये एक्चुअली एक स्टैंडर्ड पैटर्न है, ठीक है, अलजेब्रा का, जिसमें जब x plus one by x का वैल्यू टू होता, माइनस टू होता है तो x का वैल्यू माइनस वन होता है। आप चाहें तो ये भी लिख सकते हैं एक और रिजल्ट कि x plus one by x जब दो होगा, ठीक है, तो x का मान क्या हो जाता है, तो x का मान हो जाता है वन। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों है, ठीक, तो इसको भी मैं आपको पूरा सॉल्व करके बता देता हूं ऐसा है तो क्यों है, ठीक है। डायरेक्टली आप देखिए यहां पर इसको यदि सॉल्व किया जाए इस पूरे एक्सप्रेशन को, तो यहाँ x plus one by x दिया हुआ था is equal to minus two. अगर मैं यहाँ एलसीएम लूं तो x आएगा, ऊपर आ जाएगा x square plus one equal to minus two. इस माइनस टू के जगह x को यहाँ लेकर जाएं तो आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर माइनस टू एक्स, जिसको एक तरफ लेकर आएंगे तो x square plus two x प्लस वन बराबर जीरो हो गया। मतलब देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो कहीं ना कहीं ये जो वैल्यू है a plus b whole square का फॉर्मूला है। A plus b whole square का फॉर्मूला होता है a square plus two a b plus b square, ठीक। अब देखिए इस फॉर्मूले को यदि हम देखेंगे तो ये a का काम कर रहा है x, b का काम कर रहा है वन, क्योंकि ये वन का स्क्वायर है और two x into one multiply करने पर टू ए बी ही होता है। तो यहां से इसको सॉल्व करेंगे तो x प्लस वन का होल स्क्वायर आ जाएगा, x प्लस वन का होल स्क्वायर बन जाएगा बराबर जीरो, मतलब x प्लस वन बराबर जीरो मतलब x बराबर क्या है माइनस वन। तो बार बार इतनी सारे स्टेप्स लिखने के बजाय डायरेक्टली आप रिजल्ट याद रखिए कि जब x plus one by x बराबर माइनस टू होता है, x बराबर माइनस वन होता है, तो इसकी जगह पे माइनस वन डाल दीजिए, तो ये one minus one plus one आएगा, तो आंसर इसका वन हो जाएगा। ए बी जो है सवाल का सही उत्तर है। क्लियर, यहां तक समझ में आ गई बातें। चलिए आगे बढ़ते हैं। Work done by A in one day is half the work done by B in one day. Work done by C is B is half the work done by C in one day. If C alone can complete the work in seven days, in how many days A, B, C together can complete the work? तो समय और कार्य के ऊपर आधारित प्रश्न है। A एक दिन में जो किया गया काम है वो B द्वारा किए गए काम का कितना है तो आधा है, ठीक। और साथ में B द्वारा किया गया कार्य C द्वारा किए गए कार्य का कितना है तो आधा है। यदि अकेले C जो है सात दिन में कार्य को पूरा कर सकता है तो A, B, C मिलकर इस कार्य को कितने समय में पूरा करेंगे। जब भी आपको ये निकालना होता है कि समय, तो मैंने आपको time and work के वीडियो में बताया कि टाइम निकालने का एकमात्र तरीका है कि आपके पास कार्य होना चाहिए और जिसका समय निकालना है उसकी एफिशिएंसी होनी चाहिए। तो जब ए बी सी मिलकर कार्य कर रहे हैं तो ए बी सी की कंबाइंड एफिशिएंसी यानी कि दक्षता होनी चाहिए। तो ए, बी और सी, इनके लिए टाइम के ऊपर कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, वर्क के ऊपर कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, एफिशिएंसी के ऊपर इंफॉर्मेशन है, तो हम डायरेक्टली एफिशिएंसी से स्टार्ट करेंगे। बोला गया है कि ए जितना कार्य करता है वो बी का आधा है, मतलब बी जो कार्य करेगा वो ए का दुगना हो जाएगा, और बी जो कार्य करता है वो सी का आधा है, मतलब सी जो कार्य करेगा एक दिन में वो बी का दुगना हो जाएगा। क्या आप मेरे साथ समझ में आ रहा है आप लोग को ये बात? मैं कह रहा हूं यहां पर बोला गया कि ए जो है एक दिन में आधा कार्य करता है जितना बी दिन में कर, बी एक दिन में कर पाता है, और एक दिन में जो कार्य किया जाता है उसी को हम कार्यक्षमता कहते हैं, जो कि तीसरे कॉलम में हम लिखते हैं। ठीक है, वीडियोस में जो हमने डिस्कस किया था सारी चीजें मैंने आपको बता के रखी है। एफिशिएंसी यदि यहां पर देखोगे तो एक कार्य कर रहा है अगर ये, तो ये बी का आधा होना चाहिए, मतलब बी एक दिन में कितना कार्य करेगा, दो कार्य करेगा। साथ में बी जो कार्य कर रहा है वो आधा है सी का, मतलब सी जो है इसका दुगना कार्य करेगा, मतलब चार का आधा दो, दो का आधा एक, इतना इतना कार्य ये लोग कर रहे हैं। साथ में ये दिया हुआ है कि सात दिनों में पूरा कार्य कर देता है कौन, तो सात दिन में पूरा कार्य कर देता है सी। मतलब जो कार्य होगा वो इन दोनों का गुणज होगा, मतलब सात का और चार का, मतलब अट्ठाईस यूनिट का।
बात समझ में आई कि नहीं? क्योंकि देखिए इस फॉर्मूले को समझिए, वर्क बराबर होता है, वर्क बराबर क्या होता है, वर्क बराबर होता है एफिशिएंसी गुणे टाइम। एक दिन में सी चार चार यूनिट काम कर रहा है और इसको कार्य करने में सात दिन लग रहे हैं, इसको कार्य करने में सात दिन लग रहे हैं, तो चार मल्टीप्लाइड बाय सात करोगे तो अट्ठाईस यूनिट वर्क आएगा कि नहीं आएगा? ठीक है, तो अट्ठाईस यूनिट्स का वर्क करना है। अब सवाल में ये पूछ रहा था तीनों मिलकर जब कार्य करते हैं तो कितना समय लगेगा। तीनों मिलकर जब कार्य करेंगे तो ये ए की दक्षता, बी की दक्षता, सी की दक्षता, तीनों मिलकर कार्य करेंगे, A plus B plus C की कंबाइंड दक्षता जो है एक प्लस दो तीन प्लस चार करोगे तो सात यूनिट हो जाएगा। ठीक है, ये ए बी सी की कंबाइंड दक्षता हो गई। अब टाइम सिंपल सी बात है कि टाइम का मतलब क्या होता है, टाइम होता है वर्क यानी कि अट्ठाईस डिवाइडेड बाय दक्षता मतलब सात, जो चार दिन में ये लोग मिलकर काम कंप्लीट कर देंगे, फोर डेज में। क्लियर है, बात समझ में आ गई? एफिशिएंसी जो है जब तीनों मिल जाएंगे तो एक दिन में सात सात काम होने लगेगा। आप यहां पर एफिशिएंसी यानी दक्षता में प्लस माइनस कर सकते हैं, वर्क में प्लस माइनस कर सकते हैं, लेकिन टाइम निकालने का एकमात्र तरीका है वर्क कितना करना है और दक्षता कितनी, वर्क बटा दक्षता से समय निकलता है। तो मैंने देखा कि अट्ठाईस यूनिट का वर्क है, सात जो है इनकी दक्षता है कंबाइंड, तो अट्ठाईस बटे सात कर लोगे तो यहां पर चार दिन में कार्य होगा। दक्षता का मतलब होता है एक दिन में कितना कार्य हो रहा है। ठीक है, तो ये सारी चीजें डिटेल में मैंने आपको पहले बताया हुआ है, एक रिवीजन के तौर पे ये MCQs आपको अच्छे से फायदा कर रहे होंगे। चलिए, Rosa eats thirty two rasgullas in one hour, her sister Leela needs three hours to eat the same number of rasgullas. How many, how much time will they take to eat thirty two rasgulla together? मतलब देखिए, रोजा जो है वो एक घंटे में बत्तीस रसगुल्ला खा सकती और साथ में यहाँ पर उसकी बहन जो है लीला वो एक दिन में इतनी की मात्रा ही खाने के लिए उसे तीन घंटे का समय लगता है। बत्तीस रसगुल्ला एक साथ खाने के लिए कितना समय लगेगा ये हमें निकालना है। तो देखिए सिंपल सी बात है, रोजा की एफिशिएंसी की बात करें तो बत्तीस रसगुल्ले प्रति घंटे की है, और अगर हम यहाँ पर लीला की बात करें कि इसकी एफिशिएंसी क्या है तो बत्तीस डिवाइडेड बाय तीन से इसको भागना पड़ेगा क्योंकि तीन घंटे में ये इतने ही रसगुल्ले खा रही है। हम ये बात जानते हैं कि एफिशिएंसी में प्लस माइनस किया जा सकता है, मतलब अगर दोनों मिलकर रसगुल्ला खाना चालू करें तो एक घंटे में कितना रसगुल्ला खाएंगे ये लोग, थर्टी टू प्लस थर्टी टू बटा तीन। तो अगर मैं बत्तीस को कॉमन निकालूं तो यहाँ पर एक प्लस एक बटा तीन और यहाँ पे गुणे में बत्तीस आ जाएगा। इसका जो वैल्यू होगा तीन, यहाँ पर एलसीएम आएगा, तीन प्लस एक चार होता है तो चार गुणे बत्तीस, ठीक है, चार बटे तीन गुणे बत्तीस, ये हो जाएगा रोजा प्लस लीला। मैंने आपको कई बार बता दिया, एक बार फिर से हम रिपीट कर लेते हैं कि टाइम हमेशा होता है work divided by efficiency. Efficiency मतलब प्रति एकल समय में यानी कि इकाई समय में कितना वर्क किया जा रहा है वो है। तो एक घंटे में जब ये लोग दोनों मिल जाएंगे तो इतने रसगुल्ला खत्म होगा, ठीक। और इनको रसगुल्ला खाने कितने, एक साथ मिलकर बत्तीस खाने, तो वर्क जो है वो बत्तीस रसगुल्ला का है। एक घंटे में इतना ये लोग कंप्लीट कर रहे हैं तो इस ये एफिशिएंसी से इसको डिवाइड करना पड़ेगा, मतलब चार इंटू बत्तीस बटा तीन है तो तीन यहां पर ऊपर चला जाएगा, तो बत्तीस से बत्तीस कट गया, मतलब ये आ जाएगा तीन बटे चार।
ऑप्शन ऐसा दिख नहीं रहा है। ऐसा इसलिए हो, हो रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर जो है आवर्स में इसको कवर किया हुआ है, आवर्स में, ठीक है, एक घंटे में। और जब ये तीन बटा चार आया तो तीन बटे चार, चार जो है आवर है, आंसर मिनट्स में है, तो एक घंटे में साठ मिनट होता है, तो मैं साठ से मल्टीप्लाई कर देता हूं, चार से पंद्रह बार कटेगा, मतलब ये 45 मिनट जो है इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, 45 मिनट्स, ठीक। समझ में आ गया, ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा, ठीक। आशा करता हूं ये सवाल अच्छे से समझ में आया होगा आप लोगों को, ठीक। ये भी एफिशिएंसी से ऊपर रिलेटेड है, एफिशिएंसी जब आप ऐड कर देंगे दोनों का तो कंबाइंड एफिशिएंसी आ जाएगी, फिर टाइम होता है वर्क डिवाइडेड बाय एफिशिएंसी। चलिए अब यहां से एक सवाल डेटा सफिशिएंसी का लेंगे, और डेटा सफिशिएंसी के ऊपर मैंने बताया है आपको कि सबसे आसान भी होता है और सबसे डिफिकल्ट भी। आसान इसलिए होता है क्योंकि यहां आपको सॉल्व नहीं करना है, आपको बस बताना है कि कौन सा इंफॉर्मेशन देने से, कौन से कथन से आपका जो है ऊपर जो प्रश्न दिया हुआ है ये पर्याप्त होता है, ये बस आपको डिसाइड करना है। लेकिन डिफिकल्ट इसलिए है क्योंकि यहां पर मैथ्स के किसी भी टॉपिक से क्वेश्चन बन जाता है, तो जिस भी टॉपिक से क्वेश्चन बना उसका आपको, अ, नॉलेज होना चाहिए। तो देखिए इसमें दिया है question will given has three statement, you have to study and a question, question and all the three statement and def-, decide which information provided in the statement is or are sufficient for answering the given question. तो नीचे दिए गए, अ, प्रश्न के बाद तीन कथन दिए गए हैं, आपको यह तय करना है कि किस के लिए, अ, कि तय करना है कि प्रश्न को, यानी कि प्रश्न को हल करने के लिए यहां पर होगा, आपको यह तय करना है कि प्रश्न को हल करने के लिए दिए गए कथनों का अध्ययन करना है और किस कथन में दी गई जानकारी जो है पर्याप्त है दिए गए प्रश्न को उत्तर देने के लिए। मतलब देखिए सवाल को समझिए, थोड़ा सा हिंदी में टाइपिंग एरर है, मैं आपको समझा देता हूं यहाँ पे होता क्या है। एक सवाल आपको यहां पर दिख रहा होगा, ठीक, एक सवाल आपको यहां पर दिख रहा होगा, यहां से लेकर यहां तक, इंग्लिश में एक बार लिखा है, यहां से यहां तक हिंदी में एक बार दिया हुआ है। तो ये आपका प्रश्न है। इसके बाद तीन कथन दिए हुए हैं, पहला कथन, दूसरा कथन और तीसरा कथन। तो देखिए इस प्रश्न को उत्तर देने के लिए नीचे दिए गए कथनों में से कौन से कथन आपको बता दिया जाए तो पर्याप्त होगा ऊपर वाले क्वेश्चन को आंसर करने के लिए, ये आपसे पूछा जाता है। सवाल देखिए क्या है, What will be the cost of painting the walls of the room with length, breadth and height 5, 3 and 8 meters respectively? Room has one door and one window. तो एक कमरे के चार दीवारों की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई आपको दी हुई है 5 मीटर, 3 मीटर और 8 मीटर। इसको पेंट करने में कितना खर्च आएगा, मतलब कॉस्ट आपसे पूछ रहा है। साथ में बोल रहा है क-, कमरे में एक दरवाजा और खिड़की भी है। मतलब देखिए एक कमरा है, उस कमरे को पेंटिंग करने में कितना समय लगेगा पूछ रहा है, और उस कमरे में एक दरवाजा भी है, उस कमरे में एक खिड़की भी है। तो देखिए सिंपल सी बात है, आपको तो सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि उसका कॉस्ट क्या है, यानी कि मीटर स्क्वायर में उसका, क्योंकि देखिए वॉल की बात कर रहे हैं तो वहां एरिया आएगा, तो प्रति मीटर स्क्वायर में क्या कॉस्ट है ये पता होना चाहिए पहली बात। साथ में दरवाजे और खिड़की को तो आप वॉल में नहीं गिन सकते, तो दरवाजे और खिड़की का एरिया आपको पता होना चाहिए, क्योंकि उस एरिया को आपको हटाना पड़ेगा, उसके बाद ही आप यहां पर उस पर पेंटिंग करेंगे बाकी चीजों पर। तो दो इंफॉर्मेशन होना चाहिए।
पहला वाला कथन आपको बता रहा है कि कॉस्ट ऑफ पेंटिंग जो है स्क्वायर मीटर का पच्चीस रुपया है, प्रति वर्ग मीटर पर पेंटिंग करने का पच्चीस रुपया। तो ये इंफॉर्मेशन तो हमें चाहिए ही, लेकिन केवल इस इंफॉर्मेशन से नहीं होगा। आपको यह भी पता होना चाहिए कि एरिया ऑफ डोर और विंडो क्या है, क्योंकि डोर और विंडो में आपको पेंटिंग नहीं करना, आपको वॉल में पेंटिंग करना है। तो area of window is 2.25 square metre which is half the area of door. खिड़की का क्षेत्रफल इतना वर्ग मीटर है जो कि आपके दरवाजे के क्षेत्रफल का आधा है। तो देखिए पहला और दूसरा इंफॉर्मेशन जो है, इतने ही इंफॉर्मेशन देने से दोनों अगर मिल जाए तो हम इसका उत्तर दे देंगे। अब देखते हैं एक बार तीसरे वाले में क्या दिया हुआ है। इसमें दिया हुआ है एरिया ऑफ द रूम जो है वो आपका पंद्रह है, कमरे का क्षेत्रफल इतना वर्ग मीटर है। तो कमरे का क्षेत्रफल जो है ये तो आपको पहले ही पता है ना, क्योंकि देखिए पांच मीटर इसकी लंबाई है, तीन मीटर चौड़ाई है, तो पांच गुणे तीन करोगे तो इसका जो एरिया होगा फर्श का वो आपका आ जाएगा पंद्रह। तो इसमें कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन नहीं दिया तो इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। केवल वन और टू कंबाइन करने पर अगर आपको एक और स्टेटमेंट दो, दोनों स्टेटमेंट दे दिया जाए तो ऊपर वाले स्टेटमेंट को आप उत्तर कर देंगे। ठीक है, तो डेटा सफिशिएंसी जो है ये आपके CSAT में पूछा जाता है, कई बार मैथ्स से भी पूछा जाता है, कई बार रीजनिंग से भी पूछा जाता है। तो रीजनिंग के ऊपर भी किसी भी टॉपिक से आपका यहाँ पर क्वेश्चन बन सकता है, मैथ्स के भी किसी भी टॉपिक से आपका क्वेश्चन बन सकता है। तो आपको नॉलेज सारे सब्जेक्ट का होना चाहिए, लेकिन इस पैटर्न के क्वेश्चन से आप वाकिफ रहिए कि यहाँ पर जो क्वेश्चन रहता है ऊपर में दिया रहता है, इसके नीचे आपको या तो दो स्टेटमेंट के ऊपर भी रहता है, कभी-कभी कभी-कभी तीन-तीन स्टेटमेंट पर भी आधारित रहता है। तो आपको बस बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट देने से आप उत्तर वाले का उत्तर दे देंगे, आपको सॉल्व नहीं करना है। ठीक, चलिए समझ में आ गया डेटा सफिशिएंसी यानी आंकड़े पर्याप्तता के सवाल को कैसे लगाना है। The price of an article was cut down by twenty-five percent, twenty-four percent. To restore to the original value, the price must be increased by. एक वस्तु के कीमत को हम क्या करते हैं, चौबीस प्रतिशत की छूट दी जाती है उस वस्तु में। पुराने मूल्य पर वापस आने के लिए नए मूल्य को कितने प्रतिशत से बढ़ाना होगा। देखिए सवाल को करने के तरीके बहुत सारे हैं। सिंपल तरीके से समझिए कि प्रारंभिक मूल्य इनिशियल वैल्यू अगर सौ रुपया का था, आपने क्या किया, इसको चौबीस percentage से कम कर दिया, चौबीस, सॉरी, चौबीस percentage से आपने यहां पर कम कर दिया, चौबीस percentage से आपने इसको कम कर दिया, और कम करने पर जो फाइनल वैल्यू आएगा, देखिए अगर प्रारंभिक मूल्य सौ है, चौबीस percentage से कम करोगे मतलब चौबीस से कम करोगे, तो अंतिम मूल्य जो आएगा वो छिहत्तर का आएगा। अब सवाल ये पूछ रहा है कि भाई इस घटे हुए वैल्यू को कितने प्रतिशत से हम बढ़ाएं, मतलब आपसे अब ये percentage इंक्रीज पूछ रहा है, यानी प्रतिशत वृद्धि पूछ रहा है। जैसे ही प्रतिशत वृद्धि पूछ रहा है तो अब ये आपका इनिशियल वैल्यू का काम करेगा, ये आपका प्रारंभिक मूल्य बन जाएगा और ये अब आपका अंतिम मूल्य बन जाएगा, क्योंकि अब आपसे पूछ रहा है कि वापस कितने प्रतिशत से बढ़ाया जाए कि वैल्यू जो है वापस यहां पर बढ़ के इतना हो जाए। तो देखिए percentage इंक्रीज निकालना आप लोग जानते हैं, percentage इंक्रीज होता है कि एक्चुअली कितना इंक्रीज हुआ, मतलब यहां से यहां तक कितना इंक्रीज हुआ, मतलब देखिए इसमें से इसमें यहां तक पहुंचने के लिए आपको चौबीस का इंक्रीमेंट करना पड़ेगा, और डिवाइडेड बाय किसमें, प्रारंभिक मूल्य में। तो अब प्रारंभिक मूल्य का काम छिहत्तर कर रहा है, क्योंकि अब आपको चौबीस बढ़ाना किसमें है, तो छिहत्तर में बढ़ाना है, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय सौ।
तो चार ऑप्शन है, बताइए कौन सा आएगा। देखिए अगर मैं इसको काटूं, चार से काटूं तो ये छह बन जाएगा, ये उन्नीस बन जाएगा। अगर आपने मेरा क्लास अटेंड किया है उसमें CSAT वाले क्लास में, यानी कि CGPSC की लाइव क्लास में, तो उसमें मैंने आपको याद करवाया था एक डिवाइडेड बाय उन्नीस का percentage जो वैल्यू होता है ये होता है five point two six percentage. ठीक, कितने लोगों को याद है ये? एक बटे उन्नीस का प्रतिशत मान जो होता है वो five point two six percentage होता है। तो यहां उन्नीस ही तो दिख रहा है, मतलब इसका जो मान है, इतने वैल्यू का मान फाइव पॉइंट टू सिक्स होगा। आपको इसमें छह गुना करना है, मतलब इसका छह बटे उन्नीस का percentage मान, मान निकालना है, मतलब आपको five point two six multiplied by छह करना है अप्रोक्सीमेटली। तो यहाँ तीस आएगा, ये एक दशमलव दो देगा, ये थ्री पॉइंट सिक्स देगा, मतलब टोटल करने पर थर्टी वन पॉइंट फाइव सिक्स के आसपास अप्रोक्सीमेट वैल्यू आ रहा है, जिससे कि आप यहां पर डी को करेक्ट मान सकते हैं। ठीक है, तो देखिए percentage वाले वीडियो में हमने कुछ चीजों को डिस्कशन किया था और उसको कैसे यूज करना है वो एक बार और आप यहाँ पे सीख रहे हैं, क्योंकि आपको मैंने याद कराया था कि एक बटे उन्नीस का percentage value five point two six percent बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि इस तरीके के कैलकुलेशन जब एग्जाम में आ जाता है तो हम सोचते हैं कि इसको फटाफट कैसे किया जाए। तो आपको बस एक बटा उन्नीस याद रखना है, एक बटा उन्नीस फाइव पॉइंट टू सिक्स था और यहाँ तो छह बटा उन्नीस है, तो छह में इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पे दिया है average age of P Q R is five years more than R's age. If the total age of P plus Q is thirty nine then what is the age of R. देखिए यहाँ सवाल में दिया हुआ है पी क्यू आर की औसत आयु जो है आर की आयु से पांच वर्ष अधिक है। पी और क्यू की कुल आयु जो है वो अगर उनचालीस वर्ष है तो आपको बताना है कि यहाँ पर आर की आयु क्या होगी। तो देखिए पी क्यू आर तीन व्यक्ति हैं, इनकी जो औसत आयु है P plus Q plus R बटा तीन। एवरेज का मतलब क्या होता है कि अगर तीन व्यक्ति है तो इन तीनों का एवरेज निकालना है एज का, तो P plus Q plus R divided by three होगा। एवरेज का मतलब क्या होता है, सम डिवाइडेड बाय नंबर। ये जो एवरेज है इसके बारे में दिया हुआ है कि आर की एज से, आर की एज से पांच ज्यादा है, तो क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं कि आर से पांच ज्यादा होगा? यहां तक समझ में आ गई बातें। पी क्यू आर की औसत आयु आर की आयु से पांच ज्यादा है। दूसरी बात दिया हुआ है कि पी और क्यू का कुल आयु जो थर्टी नाइन वर्ष है, तो पी प्लस क्यू यदि करेंगे तो पी प्लस क्यू कितना हो जाएगा, थर्टी नाइन ईयर्स हो जाएगा। मतलब जहां पी है प्लस क्यू है, इस पी और क्यू के जगह पे मैं यहां पर डाल देता हूं इसके जगह पे, मतलब ये बन जाएगा थर्टी नाइन प्लस आर, ठीक है। और ये जो तीन है इस तीन को दूसरे तरफ भेज देते हैं। जैसे ही आप दूसरे तरफ भेजेंगे तो ये थर्टी नाइन तो पी प्लस क्यू के बजाय आ गया, यहां पर बटा तीन बराबर आर प्लस पांच था, यही था ना। मैं कह रहा हूं इस तीन को उठा के दूसरा तरफ भेज देते हैं तो आसानी से आप इसको सॉल्व कर पाएंगे। तो ये हो जाएगा थ्री आर प्लस पंद्रह, ठीक, और यहां पर है thirty nine plus R, R को दूसरे तरफ भेजेंगे तो टू आर आएगा, और थर्टी नाइन में से अगर मैं पंद्रह को घटा दूं तो चौबीस आ जाएगा। मतलब आर का वैल्यू कितना है, तो आर का वैल्यू बारह है, ठीक, बारह वर्ष है।
तो यहाँ से ए जो सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ तक बातें समझ में आ गई। चलिए अब मैं ले चलता हूं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में, अट्ठारहवें सवाल पे। सिंपल सा सवाल था ये, एवरेज के ऊपर बेस्ड और एज के ऊपर बेस्ड, तो सिंपल सा यहां पर आपको एवरेज का कॉन्सेप्ट लगा के इसको सॉल्व करना है, ठीक। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, greatest among the numbers cube root of nine, square root of five, fourth root of sixteen और अस्सी के घात में करनी घात में छह, ठीक है। तो इन सब में सबसे बड़ी संख्या निकालनी है, घनमूल नौ का, वर्गमूल तीन का, करनी घात सोलह का चार है और यहाँ पर आपका अस्सी के करनी घात में यहाँ पर कहीं ना कहीं जो वैल्यू है वो छह है, ठीक है। तो देखिए इसमें से सबसे छोटा वैल्यू मतलब बड़ा वैल्यू क्या है आपको निकालना है। तो देखिए क्यूब रूट का मतलब होता है नौ के घात हमने यहाँ पर एक बटा तीन किया हुआ है, क्यूब रूट है ना, क्यूब रूट का मतलब क्या होता है नौ के घात एक बटा तीन, बात समझ में आ रही है। तो पहला वाला जो वैल्यू है नौ के घात एक बटा तीन है, दूसरा वैल्यू है पांच के घात आधा क्योंकि स्क्वायर रूट है, तीसरा जो वैल्यू है वह सोलह के घात एक बटा चार जो कि यहाँ पर दो आएगा, ठीक, और अस्सी के घात में कितना है तो अस्सी के घात में एक बटा छह। जब तक ये वैल्यूज ऐसे हैं तब तक हम यहाँ पर डिटरमाइन नहीं कर पाएंगे कि कौन सा बड़ा वैल्यू कौन सा छोटा वैल्यू, ठीक। तो इसमें कैसे सॉल्व किया जाए इसके ऊपर थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक। इन सभी में सबसे बड़ा वैल्यू कौन सा है ये हमें निकालने को कहा गया। तो जैसे आप देख रहे हैं यहाँ तीन है या दो है या चार है, यहाँ पे छह, तीन दो चार छह, तो तीन दो चार छह का एलसीएम ले लीजिए, यानी कि लघुत्तम समापवर्त्य आपको लेना होगा। इन चारों का लघुत्तम समापवर्त्य जो होता है वो होता है बारह, मतलब इसके घात में आपको क्या करना है तो बारह चढ़ा देना है, इसके घात में आपको क्या चढ़ा देना है तो बारह चढ़ा देना है, तो यहां से बारह हम चढ़ा देते हैं। अब देखिए ए के घात एम के घात एन क्या होता है, ये होता है ए के घात एम एन, ठीक है। सर्ड्स इंडाइसेस में ये सारी चीजें डिस्कशन हुई थी। ए के घात एम के घात एन क्या होता है, ए के घात एम एन होता है, मतलब इन दोनों का गुणा करना होगा तो नौ के घात चार बन जाएगा, इन दोनों का गुणा करना होगा तो पांच के घात यहां पर छह आ जाएगा, इन दोनों का गुणा करोगे तो सोलह के घात तीन आ जाएगा, इन दोनों का गुणा करोगे तो अस्सी के घात में दो आ जाएगा। अब जिस रेशियो में ये चारों वैल्यूज बढ़ेंगे घटेंगे उसी रेशियो में ये चारों वैल्यूज जो है वो भी बढ़ेंगे घटेंगे। आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है सबसे बड़ा वैल्यू। तो सिंपल सी बात है, आप यहां पर स्क्वायर्स करके चेक कर सकते हैं। देखिए अस्सी का स्क्वायर यानी चौसठ सौ हो जाएगा, सोलह का क्यूब यानी कि फोर जीरो नाइन सिक्स हो जाएगा। अब पांच के घात जब यहां पर छह है तो ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव हो गया, ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव हो गया, लेकिन फिर भी हम इसको सॉल्व करेंगे आसानी से। देखिए समझिए कैसे, नौ के घात चार है, पहले इसको देख लेते हैं। नौ के घात चार मतलब देखिए पहले 81 कर लीजिए, 81 नौ का स्क्वायर, इसका भी स्क्वायर निकालना है। अब देखिए इसका स्क्वायर निकालना हम सीख चुके हैं, ठीक है। इसका वैल्यू क्या है, ये है भाई पच्चीस का मतलब पांच का क्यूब करेंगे तो 125 आएगा, 125 का स्क्वायर आएगा। अब इन सब में सबसे बड़ा वैल्यू क्या है आपको निकालना है। देखिए 81 के स्क्वायर से तो बड़ा ही है, 81 के स्क्वायर से बड़ा ही है। अब देखिए बेसिक कैलकुलेशन ट्रिक्स जो एसएससी का पहला वीडियो, वहां पे मैंने आपको ये सारी स्क्वायर्स को कैसे हैंडल करना है वो मैंने आपको बताया है। तो अगर आप उस वीडियो को देखेंगे तो वहां पर आपको ये ट्रिक पता चल जाएगा। 125 है ना, 125 100 से कितना ज्यादा है, 125 100 से 25 ज्यादा है। तो मैं क्या करूंगा, इस 125 में 25 जोड़ूंगा तो पचास बन जाएगा। और आगे मैं क्या लिखूंगा, तो जो डिफरेंस है उसका स्क्वायर, मतलब 100 से कितने का डिफरेंस है, 25 का डिफरेंस, तो 25 का स्क्वायर लिखेंगे। वैल्यू कितना आ रहा है 625, तो मैं लिखूंगा 25, 6 को आगे आगे भेज दूंगा 15625। ये ट्रिक है स्क्वायर्स को निकालने का, ठीक। तो ये वैल्यू one six one five six two five. अब जाहिर सी बात है ये ज्यादा ही है ना, इससे सबसे ज्यादा तो यही होना चाहिए, क्योंकि इससे भी ज्यादा, इससे भी ज्यादा है, और इससे तो ज्यादा ही है, क्योंकि ये 81 का स्क्वायर है, 125 का स्क्वायर है, मतलब सबसे बड़ा वैल्यू जो है वो यही वाला होगा, रूट फाइव वाला, ठीक। अब जहां तक बात है, अगर 81 का स्क्वायर भी आप लोग सीखना चाहते हैं तो देखिए 81 का स्क्वायर निकालना कोई बड़ी बात नहीं, आपका देखना है बेस नंबर 100, 100 से 19 कम है, तो क्या करेंगे यहाँ 81 में 19 घटा देंगे। यहां पर ये 100 से 25 ज्यादा था तो मैंने क्या किया 125 में 25 जोड़ दिया और 25 का स्क्वायर लिया। यहाँ 81 से 19 माइनस करोगे, 19 का स्क्वायर लगाओगे, 19 का स्क्वायर 361 होता है, लिखोगे 61 और 3 को आगे भेज देंगे यहाँ पर, ठीक। तो बताइए 81 माइनस ऑफ 19 करने पर 62 होगा, 62 में आपको 3 जोड़ना है तो 65 आ जाएगा। क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए, तो आप देख पा रहे हैं 6561 इससे तो छोटा ही है, सबसे बड़ा वैल्यू यही होगा 5 वाला। चलिए इसके बाद आगे बढ़ते हैं। A constable is 114 meter behind a thief. Constable runs at 21 meter per second minute and thief at 15 meter per minute. What in what time will the constable catch the thief? तो देखिए यहां पर दिया हुआ है कि एक पुलिस वाला जो भागता है वो 115 मीटर पीछे है पुलिस वाला किसी चोर से, और इनकी चाल क्रमशः 21 मीटर प्रति मिनट और 15 मीटर प्रति मिनट दी है। कितने समय में पुलिस वाला इसको पकड़ पाएगा? तो देखिए सवाल सिंपल सा ही है, यहां पर ए पॉइंट मान लेते हैं और यहां पर ये बी पॉइंट मान लेते हैं। तो पुलिस यहां पर है, चोर यहां पर खड़ा है और इन दोनों के बीच की दूरी 114 मीटर दी हुई है। साथ में यह दिया हुआ है कि पुलिस जब भागता है तो 21 मीटर प्रति मिनट के हिसाब से भागता है, चोर जब भागता है तो 15 मीटर प्रति मिनट के हिसाब से भागता है, यही दिया हुआ है। अब आप लोग जानते हैं कि जब सेम डायरेक्शन में जब कोई दो व्यक्ति भागते हैं तो सापेक्ष गति जो होती है वो इन दोनों का अंतर होता है, ये भी हमने डिस्कस किया हुआ है। सापेक्ष गति क्या होती है, 21 मीटर और यहां पर अगर 15 मीटर प्रति मिनट की स्पीड है तो सापेक्ष गति जो स्पीड ए बी हो जाएगी वो हो जाएगी इसकी गति माइनस दूसरे की गति, ठीक। ऑपोजिट डायरेक्शन में ऐड होता है, जब एक ही दिशा में भाग रहे हैं तो दोनों की गति माइनस हो जाती है, मतलब 21 माइनस 15 तो ये हो जाएगा 6 मीटर प्रति मिनट, ये सापेक्ष गति आ गई। अब जब समय निकालना है तो टाइम का फॉर्मूला होता है भाई, टाइम का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, मतलब समय का जो फॉर्मूला होता है वो होती है दूरी घटे बटे में आ जाएगा इसकी गति, तो दूरी बटे गति हो जाएगी, यानी जितनी दूरी है बटे इनकी जो गति है। तो दूरी कितनी की है, दूरी यहाँ 114 मीटर की है, 114, ठीक। और बटे में क्या है तो 6 मीटर प्रति मिनट, तो 6 से इसको बांट देते हैं, ठीक। 6 से यदि काटेंगे तो यहां पर 19 मिनट जो है इतना इसका टाइम लग जाएगा पुलिस को इसे पकड़ने के लिए। क्लियर है, बात समझ में आ गई। चलिए ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या सीख रहे हैं, टाइम स्पीड डिस्टेंस के ऊपर एक सवाल जो कि सापेक्ष गति के ऊपर आधारित है। दिया हुआ था दूरी इतना है, दोनों एक ही दिशा में भागेंगे तो सापेक्ष गति इन दोनों का अंतर होता है। अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में भागते हैं, यानी एक लेफ्ट से राइट दूसरा राइट से लेफ्ट भाग रहा है, उस केस में सापेक्ष गति इन दोनों का योगफल होता है। लेकिन क्योंकि एक ही दिशा में भाग रहे हैं तो सापेक्ष गति इन दोनों का अंतर होगा। और एक बार गति आ गया तो समय निकालना कोई बड़ी बात नहीं है, दूरी बटा चाल से आपकी समय निकल जाती है। चलिए एक आखिरी सवाल देखेंगे इस वीडियो में, यहां दिया हुआ है आपके स्क्रीन के ऊपर। A boy rides his bicycle at 10 km per hour at average speed of 12 km per, per hour. Again travels 12 km at an average speed of 10 km per hour. What is the speed, average speed for entire trip approximately? तो यहां पर दिया हुआ है एक लड़का जो है क्या कर रहा है, 12 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से 10 किलोमीटर तक अपनी साइकिल से यात्रा करता है। पुनः वह 12 किलोमीटर की यात्रा अपनी साइकिल से 10 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चलता है। ठीक, तो यहां पर आपको बताना है कि कुल यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल क्या है, ये हमें बताना है। तो देखिए औसत चाल का मतलब क्या होता है, औसत चाल, ठीक है, स्पीड एवरेज, इसके बारे में मैंने आपको क्या बता के रखा है, स्पीड एवरेज होता है कि कुल दूरी जितनी तय की गई बटे जो कुल समय लगा गया, यही हमारा औसत चाल होता है। तो टोटल डिस्टेंस यानी कि आप लिख सकते हैं टोटल डिस्टेंस, ठीक है, डिवाइडेड बाय टोटल टाइम, ये हमने देखा हुआ है। यानी कुल समय जितना लगा वो आपको निकालना होगा, कुल दूरी जो तय करनी है ये आपको निकालनी होगी, इन दोनों को जोड़ लीजिए तो आपका वैल्यू आ जाएगा कि कितना यहाँ पर आएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ से टोटल डिस्टेंस कितना है बताइए भाई। टोटल डिस्टेंस पहले 10 किलोमीटर चला, बाद में 12 किलोमीटर चला, तो कुल दूरी जो तय की इसने 10 किलोमीटर की दूरी प्लस 12 किलोमीटर की दूरी। अब समय की बात है तो समय देखिए कैसे निकलता है। टाइम बराबर अभी अभी देखा हमने डिस्टेंस डिवाइडेड बाय स्पीड, यानी जो दूरी है बटा जो चाल है, इन दोनों को भाग दोगे तो आपका समय निकल के आ जाएगा। तो जब 10 किलोमीटर चलता है तो स्पीड कितनी है, 12 किलोमीटर की, और जब 12 किलोमीटर चलता है तो स्पीड कितनी है, तो यहां 10 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड है। तो इस 10 किलोमीटर को कवर करने के लिए स्पीड 12 किलोमीटर प्रति घंटे की है तो 10 बटे बारह इतने घंटे लगेंगे। 12 किलोमीटर की जो दूरी है उसको तय करने के लिए 10 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चलेगा। तो ओवरऑल हमारा जो है एवरेज स्पीड यहां से निकल के आ जाएगा। कितना होगा भाई, तो यहाँ बाईस ट्वेंटी टू तो ऊपर आ जाएगा, इन दोनों का एलसीएम ले लेते हैं, इन दोनों का एलसीएम हो जाएगा भाई 60, 60, ठीक। इसके बाद ऊपर यहां पर 5 से काटोगे तो 50 आ रहा है, इसे यहां पर 6 से काटोगे तो यहां 72 आ रहा है, ठीक। दोनों को यदि हम जोड़ दें तो 22 मल्टीप्लाइड बाय 60 ऊपर आ जाएगा और नीचे जो वैल्यू है इन दोनों को जोड़ने पर 122 आ रहा है, ठीक है, 122। तो अगर मैं इसे 2 से काटूं तो यहाँ 11 आ रहा है, यहाँ पर 61 आ रहा है। मतलब देखिए अगर आप इस फ्रैक्शन को देखें तो ये एक से थोड़ा सा छोटा है, तो ये ओवरऑल 11 था, 11 से थोड़ा सा छोटा वैल्यू जो है 10.8 किलोमीटर प्रति घंटे, यही इस सवाल का सही उत्तर है। क्योंकि यहां पर 11 मल्टीप्लाइड बाय एक ऐसा फ्रैक्शन हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, एक ऐसे भिन्न को हम यहां पर इससे गुणा कर रहे हैं जो कि छोटा है, एक से थोड़ा सा छोटा है, यहाँ 60 है, यहाँ पर 61 है।
तो 11 से थोड़ा सा छोटा वाला जो ऑप्शन है वही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। तो एमसीक्यू का ये पहला पार्ट था जिसमें हमने संख्यात्मक अभियोग्यता मैथ्स से रिलेटेड कुछ सवाल देखे, ठीक है। मैं आशा करता हूं कि अगर आपने मेरे सारे वीडियोस पहले वाले भी देखे हैं, आप मेरे साथ जुड़े थे लाइव सेशन में, तो आपको जरूर ये सारे जो क्वेश्चंस हैं मेरे सॉल्व करने के पहले आपसे बन गया होगा। नहीं भी बनाए तो घबराइए मत, यहाँ पर मैंने कुछ नई चीजें भी आपसे डिस्कस की है जो आपके एग्जाम में आने के चांसेस रखते हैं। चलिए इस वीडियो को यहाँ पे रोकते हैं। थैंक यू सो मच, और आप अच्छे से प्रिपरेशन करिए क्योंकि अभी आपका एग्जाम बहुत जल्दी आने वाला है, और ऑल द बेस्ट आपके एग्जाम के लिए। थैंक यू सो मच। इस वीडियो में इतना ही।